मैं किमसी सोनकर हूँ और मैं
आप कहाँ हैं, आप कहाँ हैं? ओह, स्क्रीन पर।
मैं बाहर बैठी हूँ। मैं जे एन यू में एक पीएचडी स्कॉलर हूँ और मैं हमेशा नैतिक असमंजस में रहती हूँ कि जब मैं मेस का खाना खाती हूँ तो वो कभी भी स्टैंडर्ड का नहीं होता है। हम हम खाने के मूड में तो जाते हैं, लेकिन हम खाना नहीं चाहते और मैं अंत में काफ़ी सारा खाना बर्बाद कर देती हूँ।
So I, I, I want a solution.
तो मुझे समाधान चाहिए। मैं उस खाने को खाने का मूड कैसे बनाऊँ जिसे मैं कतई पसंद नहीं करती? क्योंकि क्योंकि मैं देखती हूँ कि लोग खाने के एक दाने के लिए मर रहे हैं और मैं यहाँ पर खाने को बर्बाद कर रही हूँ। सारी सुविधाएँ मिल रही हैं, लेकिन मैं वो खाना नहीं खा पाती। मैं खाना बनाने वालों को बताने की चाहे जितनी मेहनत कर लूँ कि थोड़ा
यदि आप इस बात का डेमो चाहते हैं कि आपको इस मेस के खाने को कैसे खाना चाहिए,
अगर आप दे सकें।
हाँ, अगर आपको डेमो चाहिए तो आप मुझे डिनर पे लेके चलें अपने मेस में।
सद्गुरु, दुर्भाग्य से मेस का समय पहले ही खत्म हो चुका है।
ओह, हम बहुत लेट हो गए हैं। ये कुछ ऐसा है,
You know, uh,
किसी भी संस्थान में ये एक हमेशा की समस्या है। यहाँ तक कि हमारे स्कूल के बच्चे, हालाँकि हम उनके लिए अनेक तरह का खाना पकाते हैं, बच्चे खाने के बारे में शिकायत करते हैं। मुझे याद है, मेरी बेटी स्कूल में पढ़ रही थी तो मैं एक मेहमान के रूप में, एक माता-पिता के रूप में उसके स्कूल में साल में दो बार तीन दिन रुकने जाता था। मुझे स्कूल का खाना बहुत अच्छा लगता था। मैं तो स्कूल में दूसरी जगह से ज्यादा खाता था, लेकिन उसे वो खाना बिल्कुल पसंद नहीं। उसकी शिकायत थी कि हर रोज खाने की खुशबू एक जैसी होती है। मुझे लगता है कि हर संस्थान में ये समस्या है। इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कि आपको किस तरह का खाना दिया जा रहा है, ये समस्या होती है। लेकिन ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो घर के खाने के बारे में भी शिकायत करते हैं, ठीक है? तो मुझे लगता है कि आप एक काम कर सकती हैं। मुझे नहीं पता कि यह संभव है या नहीं, लेकिन मैं फिर भी ये कह रहा हूँ, वाइस चांसलर यहाँ पर हैं, ये बस एक सुझाव है, मैं आपको बता नहीं रहा। आपको एक काम करना चाहिए, आपको कुछ लोगों की एक टीम बनानी चाहिए और आपको जाकर एक किचन में काम करना चाहिए। साल में एक हफ्ते अलग-अलग लोग, तब कम से कम पता होगा कि दोष किस पर डालें।
दक्षिण पंथ पार्टी, वामपंथ पार्टी, अगर वे पकाते हैं, कौन अच्छा पकाता है? अगर वे अच्छा खाना पकाएँ तो शायद कुछ मेल भी हो जाए।